आज हम SketchUp के Curvy Loft Plug-in में Spline का रुका इस्तेमाल करना सिखेंगे Curvy Loft यह एक विनामुल्य Plug-in सबसे पहले SketchUp ओपन कीजिए Rectangle Tool चुनकर एक चौकोन यानि के Square बनाईए अब उसे Select कीजिए Move Tool चुनकर Ctrl की प्रेस करके उसे Copy कीजिए अब दोनों चौकोनों को चुनकर उन्हें Copy कीजिए अब एक Circle बनाईए Circle को Select करने के बाद Move Tool चुनकर Ctrl की दबा कर उसे दो बार Copy कीजिए अब इसके बाद सेंटर वाले Circle को Rotate Tool से गुमाईए और Move Tool से उसे उसे उपर की ओर ले जाईए अब Curvy Loft प्लगिन में Spline करव चुनिए अब एक सिक्वेंस में सारे चौकोन और Circle चुनिए अब स्क्रीन पर क्लिक कीजिए आपको एक Wire Frame दिखाई देगा अब स्क्रीन पर दुबारा क्लिक कीजिए आपको 3D शेप बनकर तयार हुआ दिखाई देगा तो SketchUp के Curvy Loft प्लगिन में Spline का रोका उप्योग इस तरह से किया जाता है SketchUp यह विनामूल्य 3D मॉडिलिंग सॉफ्ट्वेर है आप इसके बारे में विस्तार से जानकारी मेरे ब्लॉग में पढ़ सकते हो मेरे ब्लॉग का लिंक इस वीडियो के नीचे Description Box में आपको दिया हुआ दिखाई देगा